हाई एवरिबोडी वेलकम टू मैं चैनल आज मैं आपको बेबी वुट्टी बनाना सुखाऊंगी तो देखिए यह कितनी सुंदर है और मैं इसको बनाना सुखाती हूँ तो देखिए शुरू करते हैं इसको बनाने के लिए मैंने 38 फंदे डाल लिये हैं और हम यह सीधी स्लाई से शुरू करेंगे और सारी यह उटी स्लाई बनेंगे पैली स्लाई सारी उर्टी बनेंगे अब हमारी उर्टी स्लाई बनकर कम्पलीट हो गयी है अब आते हैं सेकंड रो में सेकंड रो भी हम ऐसे सारी उर्टी उर्टी डालेंगे पहला फंदर स्किप्ट करेंगे और सारी स्लाई ये भी उर्टी बुनेंगे ये हमने सेकंड रो सारी उर्टी उर्टी बुनकर कम्प्लीट कर ली है और ये इसकी सीधी साइड है अब हम ऐसे ये ऐसे उर्टा उर्टा बुनेंगे और ऐसी यां बारा दारियां बनाएंगे मतलब बारा दारियां कम्प्लीट करेंगे और 24 लाईयां टोटल बुनेंगे हमने ये बारा दारियां बुनकर कम्प्लीट कर ली है और आगे बताती हूं कि क्या करना है ये जो पहले फंदे है हम ऐसा ही स्किप करेंगे और ये बारा फंदे हम एज इट इस उर्टे बुन लेंगे चार पांच छे साथ आठ नौँ दस ग्यारा बारा ये बारा फंदे हमने लिये है अब हम बारा फंदे बुनने के बाद ये दो का एक बनाएंगे और इसमें मैं मोत्ती डालनूँगी दो का एक, मोत्ती डाला, दो के एक, मुट्ती डाला, फिर दो का एक, एक और मुट्ती डाला एसे। ऐसे और फिर दो का एक ऐसे फिर दो का एक ऐसे हमने और इदर हम बारा फंदे बचाएंगे ऐसे ये गिन देते हैं दो चार छे आठ दस दो बारा ये बारा ये दो और बुम लेते हैं ऐसे दो का एक करेंगे ऐसे तो हमने ये दो मोती पहले एक्स्ट्रा डाल दे थे और ये साथ फंदों का दो का एक बनाया है और ये मैं वैसे एक्स्ट्रा मोती डाल लूँगी दो कुन्डों में यासे बाकी ये दो हम इदर ही इनकी इदर ही गिन्ती करेंगे और टोटल हमने मोती डालने हैं दो इधर मोत्ती डाले हैं एक्स्ट्रा और दो इधर बाक्य के फंदे हमने दो का एक किया है अब मोत्ती सारे भी डाल सकते हैं जाँ फिर थोड़ो दो का एक किया है उन फंदों में डाल सकते हैं जे बाक्य के बाराम फंदे हम उटे बुनेंगे अब चेर नेक्स्ट स्लाई है जो सारी ही उर्टी उनेंगे पहला फंद उत्वारा बक्की की सारी स्लाई हम उर्टी बुन लेंगे जे हमने सारी स्लाई उर्टी बुन ली है अब आगे क्या करेंगे जे पहला फंद स्किप करेंगे दूसरा ऐसे उर्टी बारां फंद उर्टे बुनेंगे दो चार चे आट दस ग्यारा और बारां बारां फंद उर्टे बुनकर हम जे फंदेंगे अब जो दो दूसरा बुनेगे दो का एक या था वो गटा देंगे ऐसे ऐसे ये दिखिए तो बकी 12 फंदे बचने चाहिए गटा कर हमारे दो चार चेर अट दस ते दो बारा ये हमारे टोटुएंगे बारा फंदे बच गए है चाहर दो शे दो अट दो दस दो बारा और ये सारी आगे उर्टी ही सलाई बुनेंगे अब आपते हैं उर्टी सलाई पे फिर हम बारा फंदे अग्याद्री आपते हैं बुनेंगे पहला स्किप्ट करेंगे और बारा फंदे बुन लेंगे जे हमने बारा फंदे बुन लिए है चार चे आट दस बारा अब देखिए जे हमने फंदे बठाए थे और अब हम ऐसे चलाई करकर ऐसे छे फंदे इसमें डालेंगे ऐसे सिंगल दागे से ऐसे ये दो तीन चार पांच और ये शे शे फंदे डालने के बाद हम दागा अपनी साइड करेंगे और ये सलाई सारी उल्टी बुन लेंगे ऐसे क्पुन दाए जाई सबस्टा है अब जो सीधी सलाई है ये भी हम सारी उर्टी बुनेंगे परला फंदा स्किप करेंगे और ये सलाई उर्टी बुन लेते है अब ये जो एक्स्ट्रा फंदे हम छे फंदे डाले थे ये भी ऐसे उर्टे साथ में ही बुन लेंगे ये दिखिए हमने शे फंदे भी बुन ले है ये सलाई हमारी कंप्लीट हो गई है ये दिखिए अब देखते हैं आगे क्या करना है ये भी सलाई उर्टी ही बुने है सब उर्टा उर्टा बुना एक सलाई और बुनेंगे हमने फंदे बढ़ाने के बाद ये बाले फंदे बढ़ाने के बाद हमने चार सलाई कंप्लीट कर ली है अब हम डोरी डारने के लिए जाली बनाएंगे और जाली बनाते हुए चार सलाई कंप्लीट करने के बाद हम ये दो फंदे ऐसे ही तीन फंदे बुन रहते हैं और फिर मैं इसमें भी मुत्ती डालूंगी एक सलाई अब दो फंदे शोड़कर मुत्ती डालूंगी ऐसे ऐसे फिर दो ऐसे बने और फिर मुत्ती डाला ऐसे ऐसे सारी सलाई में मैं मुत्ती डालूंगी हमने पूरी सलाई में मुत्ती डाल लिये हैं और हम उल्टी सलाई में डोरी डालने के लिए जाली बनाएंगे दागा पीछे करके दो का एक ऐसे फिर दागा पीछे दो का एक फिर दागा पीछे दो का एक ऐसे ही हम सारी सलाई कम्प्लीट कर लेंगे देखिए ऐसे ही हम डोरी डालने के लिए जाली बना लेंगे यह सलाई हमने कम्प्लीट कर ली है और यह हम पूरी सलाई उर्टी डालेंगे ऐसे ऐसे जाली बला बंदा भी ऐसे रोटा भून लेंगे और यह भी रोटा भून लेंगे इसके बाद हम जे हम पूर्टी सलाई डालने के बाद डोरी बनाने वली सलाई के बाद चार ऐसे चार दारिया और बना लेंगे ऐसे जैसे यह बनाई है एक दो तीन चार चार दारिया और बना लेंगे और फिर कंप्लीट हो जाएगा हमारा बुट्टी देखिए हमने चार दारिया डाल कर यह बाइंड ओफ कर दिया है और आप सिलने के बाद आपको बताती हैं कि यह कैसा लगता है झाल जाएगा है हमने पूरा बूट सिर लिया है और सिरने के बाद देखते हैं कैसा लगता है यह दिखिए हमारा बेबी बूट बनकर त्यार हो गया है तो आप भी बनाएए और शेयर कीजिए